आज के क्लास में हम MINING ENGINEERING के पेपर को सॉल्व करेंगे। सेक्शन है Engineering Mathematics और ये सवाल GATE MN 2024 के पेपर में पूछे गए थे। सबसे पहले मैं आपको सारे के सारे सवाल प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आप खुद से ट्राई कर सको, फिर मेरे सॉल्यूशंस को देखना विथ ट्रिक्स एंड टेक्निक्स। चलिए सबसे पहला सवाल आपके सामने, easy question from integration. Video को पॉज कीजिए, ट्राई कीजिए, go to the next question. Limit से इजी क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज कीजिए, ट्राई कीजिए, go to the next question. Easy question from basics of matrices again. So यहाँ पर ट्रिक्स आता है तो आंसर दिखाई दे रहा है, नहीं तो स्टैंडर्ड मेथड तो है ही। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन ट्रिक्स आता है तो आंसर दिखाई दे रहा है, नहीं तो स्टैंडर्ड मेथड तो है ही। न्यूमेरिकल मेथड से एक और ईजी सवाल। फिर आप देख सकते हो easy question from vector calculus again. बहुत सारे सवाल ईजी थे, इसका मतलब ये नहीं कि पेपर ईजी है। आ गया टफ सवाल from calculus. Okay, word problem है, डिकोड करना है, समझना है, फिर आंसर आएगा। अच्छा सवाल है। Next question is a good question from probability, easy question from numerical method. इसी के साथ पेपर हो जाता है समाप्त। जैसे मैंने कहा पूरा पेपर कैसा है, इजी टू मॉडरेट, एक भी सवाल टफ नहीं है, ना ही आउट ऑफ सिलेबस का टॉपिक है, तो सभी को फुल मार्क्स मिलने चाहिए थे अगर आपने conceptual course and practice course किया है। ठीक है, अब मेरी बारी to get the solutions with tricks and techniques. ध्यान से देखना। पहला सवाल, integration 0 to pi by 4 cos x into sine cube x d x कितना है, ए बी सी या डी। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, ऐसा क्यों, सब्सटीट्यूशन टेक्निक से बन जाएगा। ट्रिक यहाँ पर यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि लिमिट में पाई बाई टू नहीं है, तो वालिस का जो एडवांस ट्रिक है वो यहाँ पर यूज़ होगा नहीं। ये पहली बात है। बाकी सब्सटीट्यूशन से फटाफट से बन जाता है तो हमें तकलीफ भी नहीं है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो इंटीग्रेशन कैसा था, integral is equal to 0 to pi by 4, उसके बाद cos x into sine cube x d x. तो किसको सब्सटीट्यूट करेंगे, कॉस एक्स या साइन एक्स को? ऑब्वियस ही बात है सर जी, साइन एक्स को सब्सटीट्यूट करेंगे एज टी, ताकि डिफ्रेंसिएशन में कॉस एक्स डी एक्स बन जाएगा डी टी। इसके साथ साथ लिमिट्स भी चेंज होंगे। अगर x जा रहा है 0 से पाई बाई 4 तो t कहाँ से कहाँ तक जाएगा, तो जैसे ही आप यहाँ पर देख सकते हो x को 0 रखा तो t बना साइन 0 which is 0। जैसे ही x को पाई बाई 4 रखा तो t बना sine pi by 4 which is 1 upon root two. और इसी के साथ हमारा इंटीग्रेशन अब हो जाता है तब्दील, क्योंकि तीनों के तीनों चीज़ हमने चेंज कर लिए है। लिमिट्स हमारे t के ये रहा, ठीक है, फिर cos x d x d t हो गया और ये टी क्यूब हो जाएगा, तो हमारा इंटीग्रेशन इस प्रकार से दिखाई देगा। अब इसके बाद तो आपको पता ही है टी क्यूब का इंटीग्रेशन टी का power four by four, upper limit है one upon root two, lower limit है 0, तो वन बाई फोर बाहर, upper limit minus lower limit करने पर ये देखो रूट टू का पावर फोर बेसिकली होता है टू का पावर हाफ का पावर फोर यानी टू स्क्वायर।
टू स्क्वायर, यानी ये हो जाएगा फोर माइनस लोअर लिमिट पर तो ज़ीरो ही है, तो one by four into one by four, one by sixteen, ये आपका आंसर बनेगा, इसलिए ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक है। समझ में आ रही है बात? तो चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Limit x tends to zero n time sine five x upon sine Q sine three x is what? A B C या डी। करेक्ट आंसर है डी। इसको भी सॉल्व करने के दो मेथड है। अब कोई स्टूडेंट्स है ना वो फॉर्मूला बेस्ड अप्रोच का इस्तेमाल करेगा, जैसे limit theta tends to zero, फिर साइन थीटा बाई थीटा कितना होता है, वन होता है। तो ये कॉन्सेप्ट का आप इस्तेमाल करो, कोई दिक्कत नहीं है। मेथड टू क्या है, ट्रिक है। So method two trick, trick क्या कहता है, ट्रिक ये कहता है कि जब भी आपके पास limit x tends to zero of sine n x हो तो ये सिमिलर हो जाता है या सेम हो जाता है एन एक्स से, बस इतना सा ट्रिक है। तो अब उसका इस्तेमाल करो और आंसर कह दो। तो अब यहाँ पर ध्यान से देखना कि limit x tends to zero हमारे पास था n sine five x divide by sine three x, तो ये किसके बराबर बन जाएगा अब n into five x by three x, तो एक्स एक्स कट जाएंगे और फाइव बाई थ्री एन बच जाएगा। So five by three n option D में मौजूद है, हो गया। तो ध्यान रखना इतना जल्दी से आप आंसर निकाल सकते हो अगर आपको ट्रिक्स आता है, और अगर ट्रिक्स नहीं आता है फिर तो स्टैंडर्ड मेथड है ही, है ना, तो कुछ मिनट और लग जाएंगे। बट ये देखो ये ट्रिक्स है, ये अगर इतनी बेसिक सी बात अगर आपको पता है तो कितना जल्दी हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। एक मैट्रिक्स दिया गया है B is equal to A minus A transpose, तो बी का नेचर कैसा है, सिमेट्रिक, स्क्यू सिमेट्रिक, डायगोनल या scalar. Correct answer is skew symmetric. ऐसा क्यों? अब इसमें भी दो मेथड है। स्टैंडर्ड मेथड क्या है, सारे कैलकुलेशन करो, ठीक है, वो स्टैंडर्ड अप्रोच है, मैं करके भी बता देता हूँ, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है या कोई खराबी वाली बात नहीं है कि अगर B is equal to A minus A transpose है तो A तो जैसा दिया था वैसा ही लिखना है कि one four three five two one, उसके बाद सिक्स फोर थ्री, और जो उसका ट्रांसपोज है वो ट्रांसपोज कैसे लिखना है, जो रो वन है वो बन जाता है कॉलम वन, जो रो टू है वो बन जाता है कॉलम टू, जो रो थ्री है वो बन जाता है कॉलम थ्री। और उसके बाद आप यहाँ पर ध्यान से देखना कि one minus one position wise subtraction zero, फिर उसके बाद कौन है हमारे पास है four minus five which is minus one, फिर है three minus six which is minus three. ऐसे आपको कैलकुलेशन करना है बाकियों के लिए भी, तो वन ज़ीरो माइनस थ्री आएगा, उसके बाद थ्री थ्री ज़ीरो आएगा। अब इसमें आप चेक करो कि अगर ये बी मैट्रिक्स है तो क्या B and minus B transpose same है, अगर हाँ तो स्क्यू सिमेट्रिक है, अगर नहीं तो स्क्यू सिमेट्रिक नहीं है। पर ये सब टाइम वेस्ट क्यों करना, मैंने आपको ट्रिक दिया है ना चेक करने के लिए। ट्रिक क्या दिया है, अगर इसको स्क्यू सिमेट्रिक बनना है तो सबसे पहले प्राइमरी डायगोनल एलिमेंट को ज़ीरो होना चाहिए जो है, So primary diagonal element compulsory zero होना चाहिए। दूसरा ए आई जे और ए जे आई के बीच में कैसा होना चाहिए रिलेशन, नेगेशन का, तो है ना नेगेशन का रिलेशन, हाँ, तो यहाँ पर A I J is equal to minus A J I negation का रिलेशन है। तो जब फर्स्ट एंड सेकेंड दोनों चीज़ें सेटिस्फाई हो जाए तब हम कहेंगे ये कैसा है, ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। तो बी मैट्रिक्स हमारा कैसा हुआ, बी मैट्रिक्स ट्रिक से हमने बता दिया दैट स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। ये तो चेकिंग वाला ट्रिक है, है ना। और जब ये पूरा सोल्यूशन देख रहे हो तो ये पूरा सोल्यूशन एक स्टैंडर्ड तरीका है स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स खोजने का। इसकी बात थोड़ी ना कर रहा था मैं, मैं जो अल्टीमेट ट्रिक है कि क्वेश्चन को पढ़ा और आंसर आ गया, उस ट्रिक की बात कर रहा था। वो कैसे करते हो सर जी आप? अरे कंसेप्चुअल क्लास में बताया था ना मैंने, भूल गए क्या कि एक ए मैट्रिक्स को हम लिख सकते हैं as half of A plus A transpose plus half of A minus A transpose. इससे होता क्या है, इससे होता ये है कि ये जो कहानी है वो सिमेट्रिक मैट्रिक्स की कहानी है और ये जो कहानी है वो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की कहानी है। क्वेश्चन में यही तो पूछा जा रहा था, ए माइनस ए ट्रांसपोज कैसा है, तो स्क्यू सिमेट्रिक है जी, है ना। A minus A transpose skew symmetric है, देख करके मैं पहचान लिया। अगर हाफ भी करोगे तो क्या होगा, वो स्केलार से हाफ हो जाएगा ना, ये हाफ ये हाफ है ना, ये सब हाफ हो जाएंगे, बट तभी भी स्क्यू सिमेट्रिक ही रहेगा ना। तो ये चीज़ है कि half of A minus A transpose skew symmetric है, तो ए माइनस ए ट्रांसपोज भी स्क्यू सिमेट्रिक है, तो A minus A transpose skew symmetric, option B is correct using method 2। तो देखा आपने, हर जगह अगर आपको ट्रिक आता है तो काम कितना जल्दी बन जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल आपके सामने, magnitude of error in the determination of the integral I using Simpson's one by three rule taking step length as one point O is what. तो ये रहा आपका integration, answer A B C या डी में से है, correct answer is option A. इसमें भी दो बालक है, एक बालक ये है जो मेथड 1 से बहुत मशक्क़त कर रहा है कि मैग्नीट्यूड ऑफ एरर यानी पॉजिटिव एरर बताना है which is equal to approx value minus exact value, और ये कैलकुलेशन करने में तुला है, ठीक है। तो ये मेथड 1 कैसा हुआ, ये स्टैंडर्ड मेथड हुआ जो मुझे पसंद नहीं है तो मैं जाऊंगा नहीं। वैसे ऐसे मेथड से हमने सवाल किए भी है पास्ट में, तो प्रैक्टिस कोर्स के अंदर हमने बहुत सारे सवाल स्टैंडर्ड मेथड से किए भी है, ट्रिक से भी किए हैं। तो वहाँ पर मैंने आपको दोनों तरकीब से बताया था और ये भी कहा था कि देखो मेथड 1 से मिनटों लग जाते और मेथड 2 से सेकंड्स में आ जाता है। तो यहाँ पर एग्जाम अब 2024 में हम मिनटों वाला यूज नहीं करेंगे ना, मैं आपको बताऊंगा सीधा ट्रिक्स एंड टेक्निक्स, ठीक है। जैसे ही हमने इस फंक्शन को देखा और सिम्पसन्स को देखा तो दिमाग में क्या बत्ती जली, दिमाग में ये बत्ती जली कि सर जी ने कंसेप्चुअल क्लास में बताया था कि अगर हमारा function f of x is equal to having order less than equal to 3, यानी ऑर्डर 3 भी हो सकता है या 2 या 1 या 0, है ना, इन फंक्शंस के लिए ही इन फंक्शंस के लिए ही यहाँ पर एरर हो जाता है ज़ीरो, क्योंकि अप्रॉक्स वैल्यू बन जाता है एग्जैक्ट वैल्यू पर। कब ये होता है? इन सिम्पसन्स रूल ओनली, ठीक है। सिम्पसन्स का कोई भी रूल होने दो, पर ये सिम्पसन्स के रूल में ही संभव है, यहाँ पर ट्रेपेजॉइडल रूल में संभव नहीं है। सिम्पसन्स रूल में हमेशा ये होता है ऑलवेज, ठीक है। ये कैसा है? ये ऑलवेज होता है, ऐसा नहीं कोई स्पेसिफिक फंक्शन के लिए, ऑलवेज होता है। बस वो कंडीशन क्या है कि फंक्शन का ऑर्डर जो है वो लेस देन इक्वल टू थ्री होना चाहिए। तो क्या यहाँ पर था? हाँ, इक्वल टू थ्री था, मैक्सिमम थ्री। अगर फोर होता तो सॉल्व करना पड़ता, फिर ये नहीं चलता। टू होता तब भी आंसर सेम, वन होता तब भी आंसर सेम, जीरो होता तब भी आंसर, आंसर सेम, ठीक है। बट ऑर्डर जो है वो लेस देन इक्वल टू थ्री होना चाहिए। तो इसलिए मेथड टू के हिसाब से हमने कह दिया answer is zero, done and dusted, ठीक है। तो आप देख सकते हो therefore answer is equal to mod error is equal to zero, done. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। वेक्टर ए एंड बी दिया गया है, represent two adjacent side of a triangle. The magnitude of area of triangle and unit vector perpendicular to both A and B respectively are what? A B C या टी। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये तकलीफदायक लगता है कि यार दो दो चीज़ें पूछ ली, कितनी मेहनत करवा रहे हैं, पर इतनी मेहनत की कोई बात ही नहीं थी। देखो ध्यान से, ऑप्शन सी करेक्ट है। हाँ, माना थोड़ा सा टाइम टेकिंग तो है, पर इतना भी टाइम टेकिंग नहीं है। देखो मैं आपको ट्रिक्स भी बताऊंगा बीच में। सबसे पहले तो हमसे क्या मांग रहे थे, magnitude of area of triangle, यानी पॉजिटिव आंसर ऑफ एरिया देना है, ठीक है, which is equal to half of magnitude of A bar cross B bar और उसका पॉजिटिव वैल्यू। ये चीज़ ध्यान रखना। अब मेरे को पहले A bar cross B bar चाहिए, तो इसको कैसे करेंगे, डिटर्मिनेंट ओपन करेंगे, I cap J cap K cap. A bar के कंपोनेंट्स है two three minus four, B bar के कंपोनेंट है फोर टू थ्री। उसके बाद इसको सॉल्व किया जाए तो ये तो पता है ना आपको, आई कैप के रिस्पेक्ट का जो कोएफिशिएंट होगा वो इसका डिटर्मिनेंट होगा नाइन प्लस एट, यानी ये हो जाएगा सत्रह I cap. Similarly minus J cap, उसका माइनर, माइनर निकालो तो उसका कोएफिशिएंट बन जाता है सिक्स प्लस सिक्सटीन, जो कितना है बाईस। उसके बाद हमारे पास है माइनस एट के कैप। तो ये आ गया A bar cross B bar. अब अगर आपसे इसका कोई मैग्नीट्यूड पूछे तो ये कितना होता है, स्क्वायर रूट, स्क्वायर रूट सेवनटीन का स्क्वायर प्लस माइनस ट्वेंटी टू का स्क्वायर प्लस माइनस एट का स्क्वायर, ये होता है। ओके, अगर इसको सॉल्व कर लोगे कैलकुलेटर के अंदर twenty eight point nine three आ जाएगा। देयरफॉर यहाँ पर वो जानना चाहते थे magnitude of area of triangle that is equal to half of this value twenty eight point nine three, तो कितना आ रहा है फोर्टीन पॉइंट फोर सिक्स। और इससे एक बात तो क्लियर हो गई कि ये जो आपका ऑप्शन ए एंड बी है वो गलत हो गया, सी एंड डी में चर्चा चलेगी, सही है जी। तो यहाँ से क्या क्लियर हो गया यहाँ से ये क्लियर हो गया कि ए और बी ऑप्शन गलत साबित हो गए और सी एंड डी पर चर्चा चलेगी। अब क्या चाहिए दूसरा, अब ध्यान से देखो, दूसरा इनको ये चाहिए कि जो unit vector perpendicular to both A bar and B bar है ना, ये कितना होगा। तो बहुत सारे students unit vector perpendicular to A bar cross B bar के लिए आगे बढ़ रहे थे, चीज़ों को सॉल्व कर रहे थे। ये सब करना ही नहीं है आपको, ये सब करना ही नहीं है। क्या कहना है आपको, सिंपली आपको ये कहना है दैट इनको चाहिए यूनिट वेक्टर। यूनिट वेक्टर का मतलब क्या है कि magnitude of that unit vector is equal to 1। तो ऑप्शन में चेक करो कि वैसे ही ए और बी तो गलत है, इन वेक्टर में से किन का जो मैग्नीट्यूड है, जो लेंथ है वो 1 है। तो क्लियरली दिखाई दे रहा है ना कि ऑप्शन डी इज रॉन्ग, क्योंकि ऑप्शन डी में जब आपने magnitude of the unit vector निकालने की कोशिश की तो पहला ही टर्म 17 स्क्वायर हो गया। देखो पहला ही टर्म 17 स्क्वायर हो गया, फिर कुछ भी होने दो यार, ये तो, ये तो ग्रेटर देन 1 ही होगा, ये इक्वल टू 1 तो होगा नहीं, तो बचा कौन, ऑप्शन सी इज लेफ्ट। ये आपका ऑप्शन एलिमिनेशन टेक्निक, ठीक है, ऑप्शन एलिमिनेशन टेक्निक के हिसाब से ऑप्शन सी जो है वो सही बन गया। समझ में आ रहा है आपको कैसे मैंने फास्ट सुलझाया है कि पहले इसमें तो ये सॉल्व किया मैंने, हाँ कि एरिया तो निकालना पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है, बट दूसरे इसमें मैंने सिंपली कह दिया कि यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर का मतलब लेंथ 1 होना चाहिए, बाकी लेंथ 1 होना चाहिए, तो उस हिसाब से हमने ये बता दिया, ठीक है। अब कुछ स्टूडेंट्स कहेंगे कि सर जी देखो A bar cross B bar तो हमने खोज लिया है, ये है, तो हमने फटाफट से ये कह दिया क्या कि यही है जो वेक्टर है perpendicular to both A bar and B bar. हाँ वही है, पर वो यूनिट नहीं है। गड़बड़ क्या हो गई, बहुत सारे स्टूडेंट्स का पेपर होने के बाद आया था मैसेज कि कुछ टीचर सी कह रहे, कुछ टीचर डी कह रहे हैं, है ना। आपकी गड़बड़ कहाँ पर हो गई कि यही आपका आंसर है बट वो यूनिट वेक्टर नहीं है, वो एक नॉर्मल वेक्टर है, तो उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड करोगे ना तब वो यूनिट वेक्टर होगा। तो इसका जो मैग्नीट्यूड है वो 28.93 है, इससे अगर डिवाइड करते हैं ना तो आपका ऑप्शन सी जो है वो निकल आता है। ये स्टैंडर्ड मेथड है, बाकी ट्रिक्स भी मैंने आपको बता दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं जो कि toughest question of this paper है। तो water is pumped from a mine sump at the rate of 300 metre cube per hour to an inverted conical water tank as shown. The rate of rise in water level in meter per minute at the instant water level reaches at 5 meter height from bottom of the tank is dash rounded up to 2 decimal places.